आखिरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने ही मंत्रियों को क्यों हड़काया और ये कह दिया कि फालतू की मांग आप लोग मत कीजिए। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के मुखिया यानी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आए दिन अपने आवास पर मंत्रियों के साथ बैठक करते हुए नजर आते हैं, विधायकों के साथ बैठक करते हुए नजर आते हैं, पार्षदों के साथ बैठक करते नजर आते हैं। वहीं अब ये खबर आ रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने मंत्रियों को हड़काया है, उन्हें डांटा है, उन्हें बोला है कि आप इस तरह की फालतू की चीजों की मांग ना करें, हम आपकी बातों को सुनेंगे और हम आपकी मांग को पूरी करेंगे। आप जो केंद्र सरकार से मांग कर रहे हैं वो हम आपको देंगे। आखिरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के मंत्रियों ने ऐसी क्या मांग कर दी जिससे सीएम नीतीश कुमार इतने ज्यादा गुस्से होते हुए नजर आ रहे। नीतीश कुमार ने गुरुवार को पंचायती राज प्रतिनिधियों को ये हिदायत दी है कि फालतू की मांग मत किया कीजिए, हम तो खुद ही मानदेय बढ़ा देंगे, हम बढ़ाने की सोच रहे हैं, पर लोग मांग करने लगे हैं तो हमने कहा कि छोड़ दीजिए। दरअसल मुख्यमंत्री आवास स्थित संकल्प कक्ष में पंचायत सरकार भवनों के शिलान्यास के मौके पर त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि क्रमशः जिला परिषद सदस्य, मुखिया, panch-sarpanch आठ सदस्य वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े हुए थे। हाल ही में अपनी मांगों को लेकर पंचायती राज प्रतिनिधि काफी मुहर हुए थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस कार्यक्रम के माध्यम से पंचायती राज प्रतिनिधियों को ये हिदायत दी कि फालतू की मांग मत किया कीजिए, हम तो खुद ही आपका मानदेय बढ़ा देंगे, हम बढ़ाने की सोच रहे थे पर आप लोग मांग करने लगे तो हमने कहा कि भाई छोड़ दीजिए। इस दौरान सीएम नीतीश कुमार ने केंद्र की सरकार पर निशाना साधते हुए पंचायती राज प्रतिनिधियों को ये समझाया कि किसी के चक्कर में मत पड़िए, सरकार को खत्म करिएगा वालों को Delhi वाला कुछ नहीं देगा। सीएम नीतीश कहते हैं कि Delhi वाला जीविका दीदी में से कुछ को फोड़कर उलट पुलट करने के चक्कर में है, Delhi वाला कुछ नहीं देने वाला है, केवल प्रचार करेगा, जो हिस्सा है वो भी केंद्र से नहीं मिलता। ये मत समझिए कि हम जो कर रहे हैं वो Delhi के पैसे से हो रहा है, राज्य सरकार अपनी मेहनत से कर रही है। हम तो दिक्कतों को जा देखते हैं खुद जाकर, कोई भी समस्या होती है तो मेरे दफ्तर में आप उसे भेज दीजिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगे कहते हैं कि हम पार्टी के आधार पर काम नहीं करते, दूसरे राज्य में तो पार्टी के आधार पर चयन होता है। हम भाषण में क्यों कह रहे हैं कि मिलकर रहिए, वित्त मंत्री से मिलिए, जो भी संभव प्रयास की है वो सब कुछ किया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कार्यक्रम में मौजूद पंचायती राज मंत्री मुरारी गौतम को घूमने की सलाह दी। इस मौके पर सीएम ने मुख्य सचिव को मौज में सलाह देते हुए महामहिम मुख्य सचिव महोदय, आपसे आग्रह करेंगे कि हर रोज बैठा कीजिए। पंचायती राज मंत्री ने अपने संबोधन में कुछ मांग की चर्चा की थी। जहां एक तरफ पंचायती राज की जो मांग है, उस मांग को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल साफ-साफ कह दिया है कि आप लोग इस तरह की मांग क्यों कर रहे हैं, इसका ऐसे विरोध क्यों कर रहे हैं। हम तो आपकी मांगों को खुद ही पूरा करना चाहते हैं और हम इस पर सोच रहे हैं, लेकिन आपने इस तरह से मांग करने लगी, इसीलिए हमने ये छोड़ दिया कि इन सरकार की बातों में मत आइए। Delhi वाला आपको कुछ नहीं देने वाला है, Delhi वाला सिर्फ और सिर्फ वादे करता है, ना कि वो किसी इंसान को या फिर किसी भी क्षेत्र के लोगों को कुछ देता है। यहाँ तक कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए ये भी कहा कि आप देख रहे हैं ना कि जीविका दीदी लोग का क्या हो रहा है, उन लोग को भी तोड़ना चाहता है, उलट पुलट करना चाहता है। लेकिन एक बात हम आपको क्लियर कर देना चाहते हैं, एक बात हम आपको स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि जो भी राज्य सरकार में काम हो रही है वो केंद्र के पैसे से नहीं हो रही है, वो राज्य अपने स्तर पे कर रहा है और राज्य सरकार उसकी जिम्मेदारी खुद उठा रही है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.